नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो हम बात करने वाले हिमाचल प्रदेश की मेन मेन न्यूज़ के बारे में। तो हिमाचल प्रदेश में कोई भी कोविड नाइन्टीन का मरीज नहीं आया छः दिन से और बॉर्डर पे बहुत लंबी लंबी लाइन घर वापसी की लग रही है और हिमाचल प्रदेश सरकार स्कूल खोलने की तैयारी में है और हिमाचल प्रदेश में कितने लोग निगरानी में है तो कितने पेशेंट बचे उसके बारे में बात करेंगे। तो कोविड फंड में सताईस करोड़ जो कि इकतीस लाख जमा हुए, वो पैसा कहाँ कहाँ खर्च हुआ और उसका कैसा कैसा दुरुपयोग हुआ वो भी मैं आपको बताऊँगा। और सिरमौर में पंद्रह हज़ार आवेदन जो कि ई पास के लिए हुए हैं और हिमाचल प्रदेश में चार पॉइंट जीरो की तीव्रता से भूकंप भी आया है। और हिमाचल प्रदेश सरकार में टैक्स जो कि हिस्सा होता है केंद्र सरकार ने काट दिया, अब तीन सौ सतासठ करोड़ ही देगी पाँच सौ करोड़ में से। और देश में तीस हज़ार से ज़्यादा मरीज पहुँच चुके हैं, पार हो चुके हैं और कोरोना से एक ही मौत होती है। तो स्वास्थ्य मंत्रालय के जो प्रवक्ता है वो अब उदाहरण देने लगे हैं कि देशों में दो सौ मौतें होती है तो हमने अच्छा काबू कर लिया है। तो यहाँ पे देश और विदेश में कोविड नाइन्टीन से क्या हालात हैं, तो इससे सबसे पहले हिमाचल प्रदेश के बारे में डिस्कस करते हैं। तो हिमाचल प्रदेश सरकार ने जो कि पिछले कल जो कि हिमाचल प्रदेश एजुकेशन मिनिस्टर थे उनके एचआरडी मिनिस्टर से मीटिंग हुई ऑनलाइन, तो उसमें उन्होंने कहा कि तीस से पच्चीस प्रतिशत जो कि एजुकेशन जो कि स्टाफ है उसे बुलाया जाएगा और एजुकेशन मिनिस्टर में जो भी मंत्रालय में जो भी वर्क करते हैं निदेशालय में स्टाफ को वापस बुलाया जाएगा और जितने दिन घर पर रहे होंगे स्टूडेंट उन सभी को जो कि स्कूल में मिड डे मील मिलता है तो उसका भुगतान किया जाएगा, सभी छात्रों को मिड डे मील दिया जाएगा और सीबीएसई छात्रों के फिर से एग्ज़ाम किए जाएंगे जिनको रिजल्ट का इंतजार है, या तो इनको फिर अगर लॉकडाउन बढ़ाया जाता है थ्री पॉइंट ज़ीरो लगता है तो इनको इंटरनल जो कि मार्क्स होते हैं उसके आधार पे आगे किया जाएगा। दो जो कि दिल्ली के मिनिस्टर मनीष सिसोदिया ने भी प्रस्ताव रखा था। जनगणना में इस बार शिक्षकों की कोई भी ड्यूटी नहीं लगेगी और तीन दिन में हिमाचल प्रदेश में तेईस हज़ार से ज़्यादा लोग घर वापस आ चुके हैं और तीन से चार हज़ार गाड़ियों की लाइन बॉर्डर पे हमेशा लगी रह रही है। कल और परसों हिमाचल प्रदेश में छः हज़ार नौ सौ छत्तीस वाहनों की एंट्री हुई है और ऊना सीमा से सबसे ज़्यादा अधिक यहाँ पे बारह हज़ार पाँच सौ उनासी लोग कांगड़ा बॉर्डर से यहाँ पे छः हज़ार सात सौ तैंतीस की एंट्री हुई है। यहाँ पे लोगों की एंट्री और वाहनों की देखिए छः हज़ार तीन सौ यहाँ पे छियानवे वाहनों की एंट्री दो तीन दिन में हिमाचल प्रदेश में हुई है, जो कि यहाँ पे कर्फ्यू में, जो कि लॉकडाउन में, जो कि सोशल डिस्टेंसिंग का नियमों का पालन भी नहीं कर रही है, सरकार का सबसे बड़ा फेलियर है। तो हिमाचल प्रदेश में मैं आपको बताता हूँ कितने लोग यहाँ पे निगरानी में हैं और कितने पेशेंट बचे। तो दस हज़ार चार सौ चौवालीस लोग हिमाचल प्रदेश में निगरानी में रखे गए जो को क्वारंटाइन है। अब संख्या बढ़ेगी तो क्वारंटाइन पीरियड पाँच जो इनका पूरा हो चुका पाँच हज़ार आठ सौ बानवे लोगों का, कुल सैंपल टेस्टिंग पाँच हज़ार तीन सौ इक्यानवे, कुल नेगेटिव केसेस पाँच हज़ार एक सौ चौंतालीस और कुल पॉजिटिव चालीस आए थे, ठीक हुए पच्चीस मरीज और यहाँ पे उपचाराधीन दस बचे और एक ही मौत हुई है। और यह जो उपचाराधीन जो बचे इनकी भी मैं आगे आपको डिटेल बताऊंगा कि कितनी कितनी आई है और कौन कौन से जिले से बचे हुए हैं। अब ये पॉजिटिव माइग्रेटेड चार है जो दिल्ली चले गए, आप सभी को पता है। तो हिमाचल प्रदेश सरकार अब जो कि नए आ रहे हैं, जो बाहर से राज्य से आ रहे हैं, जो साइलेंट वायरस कैरियर भी हो सकते हैं, इनका टेस्ट कर रही है कि नहीं कर रही है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे।
तो यहाँ पे देख सकते हैं आप जो कि यहाँ पे मरीजों के दस मरीज जो बचे हैं उनकी आयु क्या है, जो कि बयालीस साल के ऊना जिला से ये दो अप्रैल को पॉजिटिव पाया गया और ये सैंपल इनका सोलह अप्रैल को आया था जो कि नेगेटिव से फिर पॉजिटिव। और यहाँ पे छब्बीस वर्ष के एक युवक है, ग्यारह अप्रैल और चौबीस अप्रैल यहाँ पे रिसैम्पलिंग इनकी हुई थी। और इक्कीस अप्रैल ऊना से ही है ये तीसरे भी, चौबीस अप्रैल और सताईस अप्रैल को इनके सैंपल हुए थे यहाँ पे। और चंबा से चौबीस साल के पंद्रह और अट्ठाईस अप्रैल, छब्बीस कांगड़ा पंद्रह और अट्ठाईस को इनका लिया गया था। और बयालीस साल के हैं एक चंबा के हैं ये, और सत्रह और तीस अप्रैल को इनका सैंपल लिया गया था। और पैंतीस साल के हमीरपुर के एक युवक है यहाँ पे, सत्रह और तीस अप्रैल को इनकी सत्रह अप्रैल को पॉजिटिव आए गए थे और रीसैम्पलिंग इनकी तीस को हुई थी। और पैंतीस साल के जो कि हमीरपुर से इनका भी सत्रह अप्रैल को पॉजिटिव आया गया था और तीस अप्रैल को रीसैम्पलिंग हुई थी। और फिर चालीस वर्ष के हमीरपुर से ये सत्रह अप्रैल को पॉजिटिव आया गया था और तीस को इनकी रीसैम्पलिंग हुई थी। और यहाँ पे अप्रैल को यहाँ पे होगी अभी। और यहाँ पे साठ जो कि वर्ष के आयु के ऊना से है, इनके अठारह अप्रैल को ये पाए गए थे पॉजिटिव और एक जो कि रीसैम्पलिंग होगी एक मई को होगी। और यहाँ पे जो सतावन वर्ष के सिरमौर से बाईस अप्रैल को इनके ये पॉजिटिव पाए गए थे और पाँच मई को इनकी रीसैम्पलिंग होगी, फिर से इनका टेस्ट होगा। तो पाँच मई तक सभी नेगेटिव भी पाए जा सकते हैं, अगर रीसैम्पलिंग में वैसे तो नेगेटिव पाए ही जाते हैं तो पाँच मई तक हिमाचल प्रदेश कोरोना फ्री हो सकता है। तो अगर अभी तक जो कि बाहर से आए लोग उनमें कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव नहीं कोई भी होगा अगर, क्योंकि आप सभी को पता है जो कि महाराष्ट्र में जो कि अस्सी प्रतिशत जो कि साइलेंट वॉरियर्स कैरियर थे जो कि पॉजिटिव केसेस है, अस्सी प्रतिशत में कोई भी लक्षण नहीं था। तो अभी हिमाचल प्रदेश में भी जो कि बाहर से अभी आएंगे ढाई तीन लाख जो कि हिमाचली है जो बाहर फंसे हुए हैं उनकी प्रॉपर टेस्टिंग होनी चाहिए और जो कि सोशल डिस्टेंसिंग प्रॉपर फॉलो होनी चाहिए। तो सब सख्त से सख्त गाइडलाइन उनके लिए फॉलो होनी चाहिए और सभी लोगों को घर वापसी तो होनी चाहिए, हम इसके पक्ष में, पर पूरा का पूरा जो कि नियम एंड का, कानून के साथ होनी चाहिए। तो हिमाचल प्रदेश में यहाँ पे देखिए सिरमौर में पंद्रह हज़ार आवेदन हो चुके कर्फ्यू पासिस के लिए। आपको मैंने पहले बताया जो कि कांगड़ा जिला की अगर बात करें तो छब्बीस हज़ार कर्फ्यू पासिस जारी भी हो चुके हैं और कोविड नाइन्टीन फंड में हिमाचल प्रदेश में सताईस करोड़ इकतीस लाख जमा हुआ है और इसमें से कहाँ कहाँ पैसा खर्च हुआ है तो आप देख सकते हैं दिव्य हिमाचल पेपर के ई पेपर में पढ़ के पूरा डिटेल में आप चेक कर सकते हैं। तो वहाँ पे जाके जो भी मैंने आपको यहाँ पे कटिंग बताई तो आप Divya Himachal news paper e paper website पे सर्च करेंगे नेट में तो वहाँ पे आपको दिव्य हिमाचल का ई पेपर मिल जाएगा। तो वहाँ पे आप पूरा डिटेल में इन न्यूज़ को पढ़ सकते हैं। तो देश में यहाँ पे तीस हज़ार से पार हो चुके कोविड नाइन्टीन के मरीज और नौ सौ सत्तर लोगों की अभी तक मौत हो चुकी है। और भारत में कोरोना से एक ही मौत होती है तो बीस से ज़्यादा प्रभावित देशों में दो सौ से ज़्यादा होती है, जो कि स्वास्थ्य मंत्रालय के यहाँ पे प्रवक्ता कह रहे हैं प्लाज्मा थेरेपी इलाज नहीं शोध तक रुके। तो यहाँ पे देखिए स्वास्थ्य मंत्रालय क्या कह रहा है, तो यहाँ पे स्वास्थ्य मंत्रालय का अनूठा ही तर्क है। तो यहाँ पे ये रोक तो पा नहीं रहे कोरोना वायरस पे कोई सख्त कार्रवाई कर नहीं रहे तो और ऐसा दे रही है सरकार। तो यहाँ पे संक्रमित लोगों की संख्या देखिए दुनिया में तीस लाख नब्बे हज़ार नौ सौ चौंसठ, eighty nine thousand nine hundred sixty four और यहाँ पे मौतें दो लाख बारह हज़ार नौ सौ तैंतीस और स्वस्थ नौ लाख पैंतीस हज़ार सात सौ छिहत्तर। और अगर देश की बात करें तो तीस हज़ार चार सौ बाईस मरीज हो चुके कोविड नाइन्टीन के और मौतें नौ सौ सतहत्तर, स्वस्थ सात हज़ार चार सौ आठ, जो कि ये आंकड़ा है दिव्य Himachal news पेपर आर्टिकल में छपा है और India dot COVID India India dot COVID nineteen India O R G website पर भी ये है। Covid nineteen India dot O R G website पर भी आपको ये आंकड़ा उपलब्ध हो जाएगा, जो कि धीरे धीरे अपडेट हो रहा है। महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा केसेज आए आठ हज़ार पाँच सौ नब्बे और मौतें तीन सौ उनहत्तर और गुजरात में तीन हज़ार सात सौ चौहत्तर आए हैं केसेज और दिल्ली में तीन हज़ार एक सौ आठ और उसके बाद मध्य प्रदेश दो हज़ार तीन सौ सतासी, जो कि महाराष्ट्र, गुजरात और मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा मरीज़ भी आए हैं और यहाँ पे मरीज़ तो मध्य।